नमस्कार दोस्तों फाइनेली यहाप शाओमी ने अपना और एक नया मोबाइल लाँच कर दिया है यहाँ दोस्तों शाओमी का S2 चायने में लाँच हो गया है आज ही की दिन तो इस वीडियो में हम उसके बारे में बात करेंगे दोस्तों यह जो एक बजट सेग्मेंट वाला फोन होने वाला है बट वीडियो शुरू करने से पहले बता दू कि मुझे यह फोन सच में पसंद नहीं आया पता नहीं शाओमी ने यह नहीं सीरीज क्यों शुरू की है क्योंकि यही स्पेक आपको देखनेक मिलते है रेड में 5 में नोट 5 प्रो में वाइवन में जिहां द दोस्तों पता नहीं शाओमी ने यह मुबाइल क्यों निकाला क्योंकि शाओमी के कुछ ऐसे और मुबाइल है उन सभी फोन में आपको सेम जिया दोस्तों एक्जाक्टली वही स्पेसिफिकेशन देखने मिलता है रेड मी 5 में नोट 5 प्रो में थोड़ा सा उपर नीचे है अल्मोस सेम स्पेसिफिकेशन देखने मिलता है तो चले बात करते हैं इस फोन की तो इस फोन में आपको देखने मिलेगा 5.9 इंच का HD Plus या दोस्तों ना कि Full HD Plus HD Plus डिस्पले आपको इस फोन में देखने मिलेगा जिसका एस्पेक्टर इस हो है 18 इस्टु 9 का मतलब कि यह फो अच्छ के साथ में क्यों निकाला श्याओमी नहीं है फोन बात करें इस फोन की वारेंड की तो इस फोन में आपको देखने मिलीगी 3 Gb RAM 32 Gb का स्टोए 4 Gb का स्टोरीच यहां पर बात करें बैटरी तो दोस्तों में आपको देखने मिलेगी सिर्फ और सिर्फ 3800 मेंज की य यहां पर पता भी नहीं हमें कि इसमें Micro USB है या भी Type-C का Port आपको देखनेंग मिलता है तो अगर यह phone fast charging को support होता है तो यहां पर आपको एक advantage देखनेंग मिलेगा बट इसके बारे में फिलाल confirmed news नहीं है बात करें यहां पर इस phone की cameras की दो दोस्तों कह रहे है कि यह जो phone एक selfie centric phone होगा क्यूंकि इस phone में आपको देखनेंग मिलेगा front side के तरब 16 Megapixel की selfie जो की support करती है AI technology को artificial intelligence को यह selfie support करती है तो इस phone में selfie तो काफी बहुतरी नहीं की portrait mode bouquet mode के जो इफेक्ट आप इस phone में काफी बहुतरी नहीं तरके से खीच सकते हैं बात करें यहां पर back camera की तो दोस्तों इस phone में आपको देखनेंग मिलेगा इस price segment में dual camera जिया दोस्तों यह बात तो मुझे पसंद आई क्यूंकि back side के तरब आपको देखनेंग मिलेगा 12 प्लस पाच मेगा पिक्सल का camera जिसका aperture लगबग f2.0 का होने वाला यह photos भी काफी बहुतर इन आस सकते हैं देखते आप कितने बहुतर इन फोटो जाते हैं पट एक average photo इस phone में आप खीश सकते हो बट यहाँ पर थोड़ा सा twist है क्योंकि यह phone जो है वो budget segment में है तो इसमें जो आपको budget segment में dual camera देखनेंग मिलता है तो यह एक advantage आपको यहाँ पर देखनेंग मिलता है बात करें इस phone के operating system के तो दोस्तों यह phone जो आएगा out of the box Oreo के साथ में आएगा इसमें layering होगी MIUI 9 की जिया दोस्तों MI की इस खुद की जो OSA आपको इस phone में देखनेंग मिलेगी तो औरहाल बात करें इस phone की तो यह phone exactly same देखता है Redmi 5 की तरह and Note 5 की तरह पता नहीं Xiaomi ने ऐसा क्यों किया क्योंकि इसी price range में आपको बहुत सारे Xiaomi के mobile देखनेंग मिलते है पुराने भी phone और नए भी phone आपको इसी specification के साथ में लगबग इसी price range के साथ देखनेंग मिलते है 1000 में यह phone मिलता है China में पता नहीं यह phone जो इंडिया में कब आएगा आएगा या फिर नहीं आएगा बट मुझे लगता है कि Xiaomi को यह नई सीरीज शुरू करने की कोई ज़रूरत नहीं थी क्यूंकि यही spec आपको दूसरे mobile में भी देखनेंग मिलते है तो दोस्तो आप बताईए मुझे आपको क्या यह सच में phone पसंद आया क्या आप कर सकते है वह यह Xiaomi का S2 प्लीज बताईए मुझे कमेंट बॉक्स में आपको क्या लगता है क्या होनी चाहिए इस phone की प्राइज और कब तक आएगा यह phone इंडिया में तो दोस्तों विलाल इस वीड़ों में इंदा है अगर आपको यह वीड़ों पसंद आया तो प्लीज इस वीड़ों को लाइक कीजे शेयर कीजे और मेरा आपका कोई भी सुजा हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजे